अश्लाम वालेकुम स्ट्ट्टेंस, चyear प्रichte में आज का हमारा लेक्चर नंबर फूर है लि मिटेंग रेक्टेंट और एक्सेस रेक्टेंट तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर करते हैं जो reactants यानिके a plus b वो convert होता है c में a and b हमारे पास reactant है जिसमें जो कि कम amount use होगे उसको हम limited reactant कहेंगे और जिसके ज्यादा amount use होगे उसको हम क्या कहेंगे access reactant और इसको अगर हम दूसरे देखरे से define करें तो कैसे करेंगे वो reactant जो कि completely use हो जाए किसी भी chemical reaction में उसको हम limiting reactant कहेंगे और जो completely used ना हो जिसके amount कुछ ना कुछ बच जाए उसको हम क्या करेंगे excess reactant तो अगर हम इसको define करें तो कैसे करेंगे the reactant which is entirely consumed first during chemical reaction is called limiting reactant यह हमारे पास वो reactant जो के entirely consume हो जाए firstly इसी भी balance chemical equation में हम उसको क्या कहेंगे limiting reactant और वो reactant जो के completely consume ना हो उसको हम क्या कहेंगे excess reactant और इसमें हमारे पास excess reactant क्या होगा secondly use होगा firstly use नहीं होगा उसके लाबाव इसकी एक और definition है कि हम limiting reactant or excess reactant को यह भी कह सकते है the reactant which form least amount of product is known as limiting reactant and the reactant which form more amount of product is known as excess reactant इसको हम prove करते हैं कैसे reactant हमारे पास a plus b है यह क्या है reactant है यह change हो गए है c में यानिके यह product में change हो गए है अब reactant a की amount हमारे पास है 40 gram और reactant b की है हमारे पास 60 gram इन्होंने बना लिया है 100 gram हमारे पास product जो के c हमारे पास change हुई है तो देखें यहाँ पे जो least amount of use होई है reactant उसको हम limiting reactant कह रहे है उसको हम क्या कह रहे है limiting reactant और जिसकी more amount use होई है उसको हम क्या कह रहे है excess reactant और अगर हम दूसरे तरीके से देखें तो यह हमारे पास firstly use हो रहा है और यह क्या हो रहा है इस इक्वल टू 2H2, अब अगर हम इसकी Atomic Mass से देखें तो इसकी 4 gram वारे पास Mount used हुई है और इसकी 32 gram और यह कितने बन गया है, यह बन गया है 36 gram, तो देखें यहाँ पर Least Amount to use हुई है, इसको हम Limiting Reactant कहेंगे और इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम Access Reactant कहेंगे, क्योंकि इसकी Amount क्या हुई है, More Use हुई है For example, एक और example ले ले लेते हैं, H2 plus S, H2 plus S यह बना रहते है, Hydrogen Sulfide H2S अब इसकी Amount कितनी है, 2 gram और इसकी हमारे पात 32 gram, और इन्होंने बना दिया 34 gram हम तो देखें, यहां पर Least Amount यूज हुई है, H2 की, तो यह क्या किलाया, Limiting Reactant, और इसकी More Amount यूज हुई है, तो इसको हम क्या कहेंगे, Access Reactant तो जिसकी Least Amount यूज होगी और जो Chemically Firstly यूज हो जाएगा, उसको Limiting और जो Secondly और Entirely Consume नहीं होगा और Access Amount में पढ़ा होगा, उसको हम क्या कहेंगे, Access Reactant, उसके बाद कुछ Points हैं कि हम Limiting Reactant को कैसे Point Out कर सकते हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा यह Limiting Reactant है, तो उसके लिए हमारे पास Four Points हैं, इन Four Points के थ्रू हम Easily Limiting Reactant और Access Reactant को Point Out कर सकते हैं, तो पहली-पहली हमारे पास इ होने चाहिए, और Balanced Chemical Equation और Erectant भी और Product भी, दूसरा यह है कि Determine the Number of Moles of Reactant, यह भी देखना है कि Number of Moles of Reactant कितने हैं, जैसे यहां पर Two Moles हैं और यहां पर One Moles Oxygen है, यह नहोंने Two Moles of Water बना दी हैं, तो यह भी देखना है कि कितने Moles के यूज़ होएं, और कितने Moles के यूज कितने Moles के यूज़ हो रहे हैं, और Third Point कहा रहा है, Find Out the Number of Moles of Product from a Balanced Chemical Equation, और यह भी देखना है कि हमारे पास Least Moles of Product किसके यूज़ होएं, कितने यूज़ हैं, इसी तरीके से हम इसली क्यास कर सकते हैं, हम Find Out कर सकते हैं कि Limiting Reactant हमारा कौन सा है, और Atomic Masses के थ्रू भी कर सकते हैं, और अगर आपके पास एक जैंपल में Given दी हुई है, तो Numerical को यूज़ करते हो, इसको Sort Out कर करके भी हम Limiting Reactant और Access Reactant को Find Out कर सकते हैं, हमारे पास Numerical है, हमने Find Out करना है, Limiting Reactant और Access Reactant, कह रहा है कि अगर Ethene की Combustion हो, और Convert हो जाए Carbon Dioxide और Water में, तो बताएं, हमारे पास इतनी Amount Ethene की है, इतनी Amount Oxygen की है, और बताएं कि इसमें Limiting Reactant कौन सा है, और Carbon Dioxide का Mass का है, तो सब सबसे पहले हम क्या करते हैं, डैटा में हमारे पास सबसे पहले क्या होगा, हमारे पास देखें, यहां पर Mass दिया हुआ है, इतीन का, तो Mass of C2H4, यह कितना है, यह है, 2.8 ग्रैम, उसके बाद है, Mass of O2, लेकिं Mass of O2 दिया हुआ है, कितना 6.4 ग्रैम, और कह रहा है कि Limiting Reactant Find Out करें, Balanced Chemical Equation में, और Mass of Carbon Dioxide कितना फार्म हुआ है, वो बताएं, तो सबसे पहले हमने क्या करना है, हमने यह ही Equation लिख ले नहीं है, C2H4, प्लस 302 is equal to 2CO2, प्लस 2H2O, तो यहां पे अगर आप गोर करें, तो एथीन की, ऑक्सीजन की और Carbon Dioxide की बात हुई है, तो हमने Limiting Reactant इन दोनों में Find Out करना है, तो हम Ratio Method को Use करते हुए, अलग-अलग से देखेंगे कि कौन सा Limiting Reactant है, और कौन सा Access Reactant है, तो सबसे पहले हम इसको और इसको लेकर चलते हैं, तो यहां पर क्या लिखेंगे हम, From Equation and From Question, From Equation में हमने Atomic Mass Find Out करना है, तो इसका Atomic Mass हाएगा, 12 प्लस 12, 24 प्लस 4, तो यह हो जाएगा, 28 ग्रैम, उसके बाद हम इसका देखते हैं, कार्बन हमारे पास 24 है, और अक्सिजन हमारे पास हो जाएगा, 64 तो यह हो जाएगा, 88 ग्रैम पर मूल, और इसका मैस कितना दिया हुआ है, देखें, इथेन का 2.8 ग्रैम, 2.8 ग्रैम, और हमने X Find Out करना है, कारबन आएक साइट का मैस, इसको क्रास मल्टिपलाई कर लें, 28 मल्टिपलाई बाइ 88 इस इक्वाल टू पॉइंट एट मल्टिपलाई बाइ एक्स इसका आंसर हमारे पास आजाएगा, इसका अंसर हमारे पास है, 8.8 gram of carbon dioxide from C2H4 यह वारे पास mass finder आ गया है अब दूसरा find out कर लेते हैं तो दूसरा हमारे पास है C2H4 plus 3O2 is equal to हमारे पास क्या है 2CO2 plus 2H2O अब हमने इसका find out कर लिए है अब इसका और इसका find out कर लेते हैं तो oxygen यहां पर 3 multiply by 2 16 multiply by 6 हो जाएगा 96 फाम equation में हमने क्या करना है atomic mass find out करना है और इसका अभी हमने find out किया कितना है 88 gram per more अब इसका mass क्या दिया हुआ है देखें यहां पर 6.4 gram तो यहां पर from question में हमने इसका लिग देना है 6.4 gram और इसका हमने find out करना है class multiply कर लें इसको x multiply by 96 is equal to 6.4 multiply by 88 ठीक है अब यह multiply हो रहा है तो इदर आओके क्या हो जाएगा divide 6.4 multiply by 88 divided by 96 x is equal to इसका answer हमारे पास आ रहा है 5.8 gram of CO2 from O2 अब यह हमारे पास निकल आया जी mass carbon dioxide का from O2 अब यहां पर हमने देखना है limiting reactant क्या है और excess reactant क्या है तो यहां पर देखें amount यहां पर है 5.8 gram और यहां पर है 8.8 gram तो याद रखिए का आप इसमें हमारे पास क्या है इसमें हमारे पास इसकी amount oxygen जो हमारे पास carbon dioxide oxygen ते फाम हो है 5.8 यह हमारे पास क्या है यह हमारे पास limiting reactant है यह हमारे पास क्या है limiting reactant है और यह हमारे पास क्या है excess reactant क्यों क्योंकि इसकी amount हमारे पास जादा है और हमने उपर पड़ा था the reactant which form least amount of product is known as limiting reactant and the reactant which form more amount of product तो हमारे पास oxygen limiting reactant है और इथीन हमारे पास क्या है एक्सेस रियक्टेंट है तो इस नमेरिकल नमबर टू है find out the masses of NHP gas produced by the reaction of 100 gram of nitrogen gas and 100 gram of hydrogen gas from this given equation इस given equation से हमने mass find out करना है NHP gas का और ये बताना है कि इसमें limiting reactant कौन सा है और excess reactant कौन सा है तो हम find out करते हैं हमारे पास reactant आए वारे बारी-बारी कर लेते हैं पहले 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 हम इस UH क्र लेते हैं लास्ट मेशंग कर लेंगे तो हमने क्या करना है यहांप लिखना है from equation and from question वेष्ण कस्टADEव् यह हो जाएंगे 34 gram पर मोर और from question में हमारे पास कितने है हमारे पास कितना है 100 gram तो यहां पर मैंने 100 gram रिख दिया और यहां पर मारे पास क्या है हमने find out करना है X तो इसको cross multiply कर लेते हैं 28 multiplied by x Is equal to 100 multiplied by 34 यह हो जाएगा 3400 और यह multiply हो रहा है तो इद्धर लागे क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा 28 और 3400 इसका अंसर हमारे पास आता है 121 ग्राम 121 ग्राम आफ एनेज 3 गास प्रूद्यूस फ्राम N2 gas यह तो हमारे पास हो गया एक find out हो गया मैस दूसरा हम find out करते हैं इसी तरीके से N2 plus 3H2 is equal to 2 NH3 अब हमारे पास इसका और इसका मैस find out करना है from equation from question from equation में हमारे पास मैस कितना है 3 multiply by 2 यह हो गया 6 gram पर मूल और इसका हमारे पास था 34 gram और इसमें हमारे पास क्या है ग्राम पर मूल इसमें हमारे पास मैस कितना दिया हुआ है hydrogen का यह भी 100 gram दिया हुआ है और इसका हमने find out करना है x इसको cross multiply कर ले 6 multiply by x is equal to 100 multiply by 34 यह हो जाएगा 3400 यह multiply हो रहा है तो इदर हो किया जाएगा यह जाएगा डिवाइड हो जाएगा जब इसका answer निकालेंगे तो इसका answer हमारे पास आता है 566 gram of NH3 gas from H2 gas produce from H2 gas तो यह हमारे पास mass निकला है आप यहाँ पे देख लें amount किस की साथ है और किस की कम है देखें यहाँ पे हमारे पास N2 से जो gas produce हुई है उसकी है amount 121 gram और H2 से जो gas produce हुई है उसकी है 566 gram यहाँ पे हम बता सकते हैं कि हमारे पास limiting reactant इसकी कम है तो यह मारे पास क्या है यह मारे पास limiting reactant है और यह मारे पास क्या है यह access reactant है तो easily हमने क्या कर लिया fine root कर लिया तो इसी तरिके से आप limiting reaction भी fine route कर सकते हैं और excess reaction भी fine route कर सकते हैं धर में कुशिश कीजिएगा उमीद है कि आपको ये lecture समझ आ गया होगा अलाफीस